आर सी पटेल अनुदानित माध्यमिक आश्रमशाला निमझरी तालुका शिरपुर के इस ग्रुप में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी विषय पर चर्चा करेंगे। आज का घटक है व्याकरण और जिसमें मुहावरों पर हम आज चर्चा करेंगे। हमारे हिंदी विषय की कृति पत्रिका के प्रश्न क्रमांक चार में छठे नंबर का जो प्रश्न होता है, जो कृति होती है, जिसमें मुहावरों से संबंधित दो प्रश्न होते हैं। इनमें से एक में मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग हमें करना होता है। इसमें दो मुहावरे दिए जाते हैं। इनमें से किसी भी एक मुहावरे का अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग करना होता है। मुहावरे को वाक्य में रेखांकित करना होगा। इसके विकल्प में अधोरेखांकित वाक्यांश के लिए कोष्ठक में दिए गए मुहावरों में से उचित मुहावरे का चयन कर वाक्य फिर से लिखना होगा। इसमें रेखांकित वाक्यांश के लिए दिए गए मुहावरों में से उचित मुहावरे का चयन कर वाक्य फिर से लिखने के लिए कहा जाएगा। इस वीडियो में हम उस कृति पर चर्चा करेंगे जिसमें मुहावरे का अर्थ लिखकर हमें अपने वाक्य में प्रयोग करना होता है, जिसके लिए कुल एक अंक मिलता है। छात्रों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि स्क्रीन पर एक उदाहरण दिया गया है, नौ दो ग्यारह होना, जिसका अर्थ बताया है गायब होना। वाक्य में उपयोग भी बताया है, चोर पुलिस गाड़ी को देखकर नौ दो ग्यारह हो गए। अभी हम कुछ लगभग बीस उदाहरणों पर चर्चा करेंगे, जिसका हम अर्थ भी बताएंगे, उसके बाद वाक्य में प्रयोग भी करेंगे। अब पहला हम प्रश्न पढ़ेंगे, निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए। छात्रों, इसमें पहला उदाहरण है दृष्टि फेरना। मैंने यह उत्तर इसलिए नहीं दिया है ताकि आप इस वीडियो को ध्यान से सुने और इसके बाद आपको स्वयं अर्थ बताने हैं और उसके वाक्य में प्रयोग भी करने हैं। मैं आपको हर एक मुहावरे का अर्थ भी बता रहा हूँ और उसका उदाहरण में प्रयोग भी कर रहा हूँ। अभी पहला मुहावरा है दृष्टि फेरना, जिसका अर्थ है नजर डालना। वाक्य में प्रयोग करता हूँ, नेताजी ने श्रोताओं पर दृष्टि फेर ली। दूसरा उदाहरण बता रहा हूँ, माँ ने अपने बच्चों पर दृष्टि फेर ली। हमें इस मुहावरे का अर्थ कई उदाहरणों के द्वारा व्यक्त करना आसान होता है। अभी दूसरा अर्थ है, दूसरा, सॉरी, दूसरा उदाहरण है राह देखना, जिसका अर्थ है प्रतीक्षा करना। विद्यार्थी कई दिनों से स्कूल खुलने की राह देख रहे हैं। आप सभी घर है, कोविड नाइन्टीन के चलते स्कूल अभी तक खुली नहीं है और आप सब राह देख रहे हैं कि स्कूल कब खुलेगी और आप कम हम हमारे अध्यापकों को, हमारे सहपाठियों को, मित्रों को मिलेंगे। तो उदाहरण आपने देखा, विद्यार्थी कई दिनों से छुट्टियों की राह देख रहे थे। माँ अपने बेटे की राह देख रही थी। अभी तीसरा एक मुहावरा है चंपत होना, जिसका अर्थ है गायब होना। पुलिस को देखकर चोर चंपत हो गया। अभी चौथा मुहावरा है कमर कसना, जिसका अर्थ है तैयार होना, और इसका मैंने वाक्य में उपयोग किया है। चीन के खिलाफ जंग लड़ने के लिए हमारे देश के सैनिकों ने कमर कस ली है। कोविड नाइन्टीन का सामना करने के लिए हमारे सरकार ने कमर कस ली है। हम कई तरह के उदाहरण बता सकते हैं। पांचवा उदाहरण है तांता लगाना, तांता लगना, जिसका अर्थ है कतार लग जाना, भीड़ लग जाना। इसका वाक्य में मैं प्रयोग कर रहा हूँ। आजकल रेशन की दुकान पर नागरिकों का तांता लगा रहता है। अस्पतालों में मरीजों का तांता लगा रहता है। अगला मुहावरा है शेखी बघारना, जिसका अर्थ है स्वयं की अपनी प्रशंसा करना। कई लोगों को अपनी शेखी बघारने की बुरी आदत होती है। ये वाक्य में मैंने प्रयोग किया है। विनोद के चाचा हमेशा अपनी शेखी बघारते रहते हैं। अभी अगला सातवां मुहावरा है, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, शिकार होना, जिसका अर्थ है पीड़ित होना। अब हम उसका वाक्य में प्रयोग कर रहे हैं। पुराने जमाने में न जाने कितने गरीब लोग डाकुओं के अत्याचारों के शिकार हो जाते थे। अगला मुहावरा है दीवार टूट जाना, जिसका अर्थ है अड़चन समाप्त हो जाना। आप ध्यान से सुने, अड़चन समाप्त हो जाना। वाक्य में मैं प्रयोग कर रहा हूं। स्त्रियों को समानता का अधिकार मिल जाने से स्त्री पुरुष के बीच असमानता की दीवार टूट गई। अगला मुहावरा है चैन न मिल पाना, जिसका अर्थ है बेचैनी अनुभव करना। वाक्य है, मालिक की कड़ी बातें सुनकर मुनीम को चैन न मिल पाया।
अगला मुहावरा है झेप जाना, उसका अर्थ है लज्जित होना या शर्माना। नकल करने पर पकड़े जाने पर अध्यापक की फटकार सुनकर विनोद झेप गया। अगला मुहावरा है रटते जाना, जिसका अर्थ है बार बार कहते जाना। संजय गांव जाने की बात रटता जा रहा है। माँ मुझे पढ़ाई करने के लिए रटते जा रही है। अगला मुहावरा है नाम निशान न रहना, जिसका अर्थ है कोई निशान न बचना या अस्तित्व मिट जाना। भूकंप के कारण कई गांवों के नाम निशान मिट गए। अगला मुहावरा है तिलिस्म टूटना, जिसका अर्थ है वास्तविकता सामने आना। ढोंगी साधु की सच्चाई प्रकट होते ही उसका तिलिस्म टूट गया। अगला मुहावरा है बस चलना, जिसका अर्थ है काबू में होना, सामर्थ्य होना। बेटे का बस चले तो वह अपनी माँ को सारे तीर्थ करा दे। अगला मुहावरा है खेल करना, जिसका अर्थ है काम को ठीक से न करना या काम को बिगाड़ना। सड़क बनाने का काम कर रहे मजदूरों में से कुछ तो खेल ही कर रहे थे। अगला मुहावरा है मन न लगना। छात्रों, जिसका अर्थ है इच्छा न होना। आजकल मेरा किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है। दूसरा एक वाक्य मैं बता रहा हूँ इसी मुहावरे के उदाहरण के लिए। सिरचन का किसी काम में मन नहीं लग रहा था। अगला मुहावरा है मुंह लटकाना। आप कई बार नाराज हो जाते हो तो मुंह लटका कर बैठ जाते हो ना, इसी विषय पर यह मुहावरा है मुंह लटकाना। इसका अर्थ है निराश होना। जब मनचाहा खाना नहीं मिलता है तो छोटे बच्चे मुंह लटका कर बैठ जाते हैं। अगला मुहावरा है भाग्य जागना, जिसका अर्थ है स्थिति में सुधार होना। दर दर की ठोकरें खाने के बाद आजकल मेरा भाग्य जाग गया है। अगला मुहावरा है आंखें फाड़कर देखना, जिसका अर्थ है आश्चर्य से देखना।
हम सर्कस के कलाकारों के करतब आंखें फाड़कर देख रहे थे। और छात्रों, आखिरी मुहावरा है, आज मैंने केवल 20 मुहावरों का चयन किया था इस एक्टिविटी के लिए। रुआंसा होना, ये शब्द आपने शायद सुना नहीं होगा, पढ़ा होगा। इसका अर्थ है उदास होना। इसका अर्थ है, वाक्य में प्रयोग मैं कर रहा हूं कि मालिक की डांट फटकार खाकर नौकर रुआंसा हो गया। घर में पिताजी की डांट फटकार खाकर मैं रुआंसा हो गया था। तो छात्रों, ऐसे कई मुहावरे हमारे पाठ्य पुस्तक में हैं जिनके अर्थ आपको ध्यान में रखने हैं और उनको अपने सीधे साधे उदाहरण में वाक्य में प्रयोग करने हैं। ये बहुत ही आसान कृति है जिसमें हम अंक प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।